खुद से जीतने और खुद से सीखने वालों को मेरा सलाम।
नमस्कार, स्वागत है आपका NHICS MPPSC के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म में और हम लोग देख रहे हैं करंट अफेयर की श्रृंखला। और ये करंट अफेयर आधारित होता है रोजगार और निर्माण न्यूज़पेपर पर। और अभी जो हम पेपर डिस्कस करने वाले हैं वह है 21 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक का पेपर। इससे पहले हम दो लेक्चर अपलोड कर चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके और रोजगार निर्माण का जो करंट अफेयर है उसे आप देख सकते हैं। संबंधित जो पेपर है वह विशेष रूप से आपको MPPSC और मध्य प्रदेश में जो भी परीक्षाएँ वनडे एग्जाम होते हैं उनकी खबरों से संबंधित होता है। आज के जो वीडियो है, आज का जो वीडियो यहाँ पे हम देखेंगे कि विशेष आकर्षण क्या है। तो देखिए, विशेष आकर्षण में माइनिंग कॉन्क्लेव की बात करेंगे जिसकी बैठक जो है तो कहाँ हुई, वीनस ऑर्बिटर मिशन की बात करेंगे, प्रेडेटर ड्रोन की बात करेंगे, यूरोपा क्लिपर अभियान क्या है इसकी चर्चा जानेंगे और यूएनओ के बारे में हम कुछ चीज़ें जानेंगे। साथ ही साथ हम 2024 के नोबेल पुरस्कार की बात भी करेंगे और जिला दर्शन प्रोग्राम में हम लोग मुरैना जिले के बारे में कुछ जानकारियां आपसे साझा करेंगे। तो आइए देखते हैं 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2024 के रोजगार निर्माण का सारांश, जो कि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं मैं आपसे ये बताता चलूं कि आपका एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब हमारी उम्मीदों को और बढ़ाता है ऐसे ही वीडियो अपलोड करने के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखें और जो भी सुझाव हो तो आप कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताएं। तो आइए शुरू करते हैं आज की पहली खबर। आज की पहली खबर की बात करें हम तो आज की पहली खबर है यहाँ पे माइनिंग कॉन्क्लेव से संबंधित। माइनिंग कॉन्क्लेव आपसे पूछा सकता है इसकी बैठक जो है, माइनिंग कॉन्क्लेव की बैठक जो है कहाँ हुई, तो आपको याद रखना है कहाँ हुई, भोपाल में हुई है। भोपाल में भी आपको ध्यान रखना है कि कुशाभाऊ ठाकरे इंटरनेशनल जो कन्वेंशन सेंटर है वहां पर इसकी बैठक हुई है। तो ये पर्टिकुलर आपको ये ध्यान रखना है कि माइनिंग कॉन्क्लेव जो मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया उसकी बैठक कहाँ हुई है, तो उसकी बैठक हुई है भोपाल में। और यहाँ पे हीरा तो पन्ना से प्राप्त होता ही था, यहाँ पे सोना भी निकालने की तैयारी की जा रही है कि सोना भी प्रदेश में यहाँ पे प्राप्त होगा। और यहाँ पे जानकारी मिली कि अयोध्या में रामलला के मंदिर में उपयोग में लाए जाने वाले जो पत्थर थे उसमें मंडला जिले के पत्थर भी शामिल थे। मंडला जिले से भी कुछ पत्थर वहाँ पे भेजे गए थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। माइनिंग कॉन्क्लेव 2024 का आयोजन भोपाल जिले में किया गया और इसमें मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने सहभागिता की थी और उसे संबोधित भी किया था। साथ ही साथ एक यहाँ पे समझौता हुआ है, एक समझौता आपको ध्यान रखना, समझौता किसके मध्य हुआ है, तो manganese ore India limited, manganese ore India limited और किसके मध्य, और ये हुआ है मध्य प्रदेश राज्य खनिज निगम लिमिटेड, मध्य प्रदेश राज्य खनिज निगम लिमिटेड के मध्य एक संयुक्त उद्यम समझौता हुआ है।
खनिज ब्लॉक से संबंधित। तो ये दो नाम आप याद रखिएगा, मैग्नीज और इंडिया लिमिटेड और मध्य प्रदेश राज्य खनिज निगम लिमिटेड के मध्य ये समझौता हुआ था। तो ये थी हमारी आज की पहली खबर। अब हम बात करते हैं जल्दी से आज की दूसरी खबर क्या है, इस वीडियो में दूसरा करंट अफेयर क्या है। तो आपको ये केंद्रीय योजनाओं की जानकारी रखनी चाहिए, केंद्रीय योजनाओं की क्रियान्वयन में जो है मध्य प्रदेश अव्वल है। ये आपको प्रीलिम्स में तो सहायता करेगा, MPPSC में वनडे एग्जाम में सहायता करेगा, और मेंस के हिसाब से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ योजनाओं की जानकारी हो जाएगी, कुछ फैक्ट आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, जल जीवन मिशन, आयुष्मान भारत योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, अमृत सरोवर योजना, इन सभी चीज़ों की यहाँ पे बात की गई है। बस इनका आप ये ध्यान रखिएगा, डाटा आप हो सके देख लीजिए एक बार, लेकिन कोई जानकारी इसकी डाटा यहाँ पे प्रीलिम्स के हिसाब से आवश्यक नहीं है। जैसे आपसे ये पूछा जा सकता है कि अमृत सरोवर योजना में कितने सरोवरों का निर्माण मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कराया गया, तो अंठावन सौ उनतालीस, पाँच हजार आठ सौ उनतालीस सरोवरों का निर्माण कराया गया है। तो दूसरी खबर मध्य प्रदेश से संबंधित जो प्रगतियां हैं और उनकी उपलब्धियां उससे संबंधित होने वाली है। तीसरी खबर की बात करते हैं। तीसरी खबर है कहाँ संबंधित है, ओरछा से। अभी आपको हाल ही में जानकारी मिली होगी कि यूनेस्को की एक घोषणा हुई जिसमें कहा गया कि ओरछा को हम विश्व धरोहर के लिए उसमें विचार कर किया जा रहा है। तो वही बात यहाँ बताई जा रही है कि मोहन यादव जी ने कहा है कि यदि ओरछा विश्व धरोहर सूची में शामिल होता है तो मध्य प्रदेश के लिए गर्व की बात होगी और अब हमारे पास चार विश्व धरोहर हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन अभी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई, इसलिए अभी यह विश्व धरोहर स्थल नहीं है। लेकिन यदि यूनेस्को की आधिकारिक घोषणा हो जाती है तो ओरछा भी विश्व धरोहर सूची में शामिल हो जाएगा। चौथी खबर की बात करते हैं तो चौथी खबर जो है वो संबंधित है किससे, वो संबंधित है वीनस ऑर्बिटर मिशन से। वीनस ऑर्बिटर मिशन संबंधित है चौथी खबर। और कैब, जो केंद्रीय कैबिनेट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल है, उसने इसकी मंजूरी दे दी है। संबंधित किससे, तो वीनस, वीनस संबंधित है तो आप समझ गए होंगे यह शुक्र ग्रह से संबंधित होने वाला है। शुक्र ग्रह से संबंधित है, किसने, कौन यह वो करेगा, तो कौन करेगा भाई, इसरो। इसरो के द्वारा इसे शुरू किया जाएगा। तो वीनस ऑर्बिटर मिशन जो है तो भारत का मिशन है, इसरो के द्वारा इसे संचालित किया जाएगा और यह शुक्र ग्रह के से संबंधित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। छठी, पांचवी खबर की बात करें, सॉरी पांचवी खबर हमारी क्या है, तो पांचवी खबर हमारी संबंधित है किससे, प्रेडेटर ड्रोन से। प्रेडेटर ड्रोन, आप कहीं पर प्रेडेटर ड्रोन तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में मध्य, भारत सरकार के द्वारा प्रेडेटर ड्रोन कहाँ से आयात किए जा रहे हैं या कहाँ से खरीदे जा रहे हैं, तो आपको ध्यान देना है यूएसए से हम लोग प्रेडेटर ड्रोन खरीदेंगे। तो ये थी पांचवी खबर। बढ़ते हैं आगे, छठी खबर में हम संपादकीय देख रहे हैं। संपादकीय में आपको जो पीडीएफ दी जाएगी इसी चैनल में, टेलीग्राम चैनल में, NHICSmppsc में, तो वहां पे आप इन संपादकियों को पढ़ लीजिएगा आराम से, क्योंकि संपादकीय आपके जो आपका आंतरिक ज्ञान है उस ज्ञान को बढ़ाती हैं और कहीं ना कहीं आपको बेहतर कर बनाती है किसी भी चीज़ को सोचने के बारे में। तो संबंधित किससे, तो सबसे पहले संबंधित विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस के बारे में एक संपादकीय है कि प्रधानमंत्री के विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस के संकल्प को साकार करेगी माइनिंग कॉन्क्लेव। जो माइनिंग कॉन्क्लेव भोपाल में हुई है उसको कहीं ना कहीं विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस से जोड़ा जा रहा है। और दूसरा जो है संपादकीय वो है नदी जोड़ो जल नदी जोड़ो और जल संचय अभियान में अग्रणी राज्य बना मध्य प्रदेश।
नदी नदी जोड़ो तो मध्य प्रदेश में दो नदी जोड़ो परियोजनाएँ हैं और जल संचय अभियान हाल ही में भी शुरू किया गया है। तो ये छठी खबर थी। सातवीं खबर की बात करते हैं तो सातवीं खबर आपको ध्यान रखना है, क्या नाम है? सातवीं खबर का नाम है यूरोपा क्लिपर। यूरोपा क्लिपर अभियान। यूरोपा क्लिपर अभियान किससे संबंधित है भाई? तो ये संबंधित है कहाँ से? बृहस्पति। बृहस्पति जो ग्रह है उससे संबंधित है। कौन लॉन्च कर रहा है भाई? तो ये लॉन्च किया जा रहा है नासा के द्वारा। ठीक है, तो यूरोपा क्लिपर अभियान जो है वह बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की संभावनाओं की तलाश के लिए शुरू किया जा रहा है। नासा के द्वारा मिशन शुरू किया जा रहा है, आपको ध्यान रखना है। आठवीं खबर की बात करते हैं तो अतुल परचुरे जी का निधन हो गया है। अतुल परचुरे जी का निधन हो गया तो आपसे पूछा सकता है कि अतुल परचुरे जो है वह किससे संबंधित है, किस फील्ड से संबंधित है? तो वह अभिनेता से संबंधित है। वह क्या वो अभिनय करते हैं तो अभिनय के क्षेत्र से संबंधित है, ये आपको ध्यान रखना है। नौवीं खबर है डॉक्टर पी वेणुगोपाल के बारे में। तो डॉक्टर पी वेणुगोपाल का निधन हो गया है, जो कि एम्स के पूर्व निर्देशक रहे हैं, इन्हें आपको ध्यान देना है। और सबसे जरूरी फैक्ट ये है कि अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में देश में पहला हृदय प्रत्यारोपण इन्हीं के द्वारा किया गया था, डॉक्टर पी वेणुगोपाल राव। तो ये आपसे करंट अफेयर पूछा सकता है कि देश में पहला हृदय प्रत्यारोपण किसके द्वारा किया गया था, तो वो किया गया था डॉक्टर पी वेणुगोपाल के द्वारा। इस इन्हें आप ध्यान देना है और इन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया। तो ये हमारी नौवीं खबर थी। बात करते हैं दसवीं खबर की। दसवीं खबर जो है संबंधित है किससे? जल संचय मिशन से। जल संचय, जन संचय, जन आंदोलन। ठीक है, क्या नाम है? जल संचय, जल संचय, जन भागीदारी, जन आंदोलन। इस कार्यक्रम का नाम है। शुरू कहाँ से किया गया? तो शुरू किया गया है सूरत जिले से। सूरत जिला मतलब कहाँ? सूरत जिला मतलब गुजरात से शुरू किया गया है और वहाँ पे माननीय मुख्यमंत्री जी इसमें शामिल हुए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। ठीक है, सूरत शहर से मिशन आरंभ किया गया है। तो आपको केवल ये याद रखना है शुरू कहाँ से किया गया है। ग्यारहवा ग्यारहवीं जो न्यूज है वो क्या है? तो ग्यारहवीं न्यूज बताई जा रही है कि भाई मध्य प्रदेश बनेगा कैपिटल ऑफ माइंस। हमने पहले ही देखा कि माइंस का यहाँ पे कोल आवंटन किया गया है, जो खनिज ब्लॉक है उन्हें उनका आवंटन किया गया है। तो खनिज ब्लॉक की बात करें तो 74 खनिज ब्लॉक जो हैं वो आवंटित किए गए हैं, आपको ध्यान रखना है। और यह खनिज ब्लॉक की नीलामी में देश में अग्रणी राज्य बन गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि प्रदेश के मुख्य और गौण खनिज नीलामी के लिए मिला है प्रथम पुरस्कार। ठीक है, तो ये कुछ चीजें आपको यहाँ पे विशेष रूप से ध्यान रखनी है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अपनी जो बारहवीं खबर है वो क्या है? तो बारहवीं खबर हमारी क्या है? बारहवीं खबर हमारी है फैक्ट फाइल। फैक्ट फाइल में आज हम देखेंगे क्या? आज हम देखेंगे यूएनओ के बारे में। हम देखेंगे इस पेपर में यूएनओ के बारे में जानकारी दी गई है। तो यूएनओ के बारे में सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि भाई इसकी स्थापना कब की गई। तो इसकी स्थापना मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कुछ चीज़ें, बाकी चीज़ें पढ़ लीजिएगा आप। पीडीएफ जब आपको दी जाएगी तो वहाँ पे आपको पढ़ लेना है। 24 अक्टूबर 1945 में जो है तो क्या की गई? यूएनओ की स्थापना की गई, आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे यदि हम बात करें यूनाइटेड नेशन जो नाम है किसने दिया था, तो ये दिया था फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने। ठीक है, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने नाम दिया था, ये भी आपको याद रखना है। अब यहाँ पे उद्देश्य क्या है, तो भाई अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा इसका उद्देश्य है, मैत्रीपूर्ण संबंध का विकास है, अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं के समाधान में सहयोग की बात की जाती है, मानवाधिकारों के प्रति सम्मान की बात की जाती है और देशों की कार्रवाइयों के बीच तालमेल के केंद्र के रूप में भी यह कार्य करता है। वर्तमान में इसके जो कहना चाहिए कि महासचिव कौन है, तो महासचिव है कौन? Antonio Guterres.
एंटोनियो गुटेरस। ठीक है, तो ये आप नाम याद रखिएगा। साथ ही साथ कार्यकारी भाषाओं की बात करें तो फ्रेंच जो है, है ना, फ्रेंच और कौन सी, फ्रेंच और अंग्रेजी, फ्रेंच और अंग्रेजी यहाँ की जो है तो कार्यकारी भाषाएं आपको ध्यान रखना है। फिर पंद्रह एजेंसियां हैं यहाँ पे, ये सभी नाम लिखे हुए हैं। और एसडीजी आपको बेसिकली याद रख लेना है, एसडीजी जो है तो संबंधित किस, कितने सत्रह एसडीजी हैं, सत्रह एसडीजी किससे संबंधित है। तो एक बार चलिए इनको हम डिस्कस जरूर कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई पहला जो एसडीजी लक्ष्य है वो क्या है। पहला है शून्य भुखमरी, दूसरा है, पहला है सॉरी शून्य गरीबी, दूसरा है शून्य भुखमरी, तीसरा है उत्तम स्वास्थ्य और खुशहाली, चौथा है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, पांचवा है लैंगिक समानता। ठीक है, छठा है स्वच्छ जल और स्वच्छता, सातवां है सस्ती और प्रदूषण मुक्त ऊर्जा, आठवां है उत्कृष्ट कार्य और आर्थिक वृद्धि, नौवां है उद्योग नवाचार और बुनियादी सुविधाएं, और दसवां है असमानताओं में कमी। ग्यारहवां है संवहनीय शहर और समुदाय, बारहवां है संवहनीय उपभोग और उत्पादन, तेरहवां है जलवायु कार्रवाई, चौदहवां है जलीय जीवों की सुरक्षा, थलीय जीवों की सुरक्षा है पंद्रह में, और शांति और न्याय की व्यवस्था है सोलह में, और लक्ष्य हित भागीदारी है कहाँ पे सत्रह में। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। यूनिट सेवन में आपको संबंधित ये सभी आपको एसडीजी ध्यान रखने होंगे। तो सब डिटेल से आप पढ़ लीजिएगा। पीडीएफ जो है तो NHICSmppsc group में दी जाएगी, वहाँ पे व्यवस्थित रूप से आपको पढ़ना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो कौन सी खबर हो गई, अब हम बात करेंगे थर्टीन नंबर की खबर। थर्टीन नंबर की खबर क्या है, तो थर्टीन नंबर की खबर है किशोर कुमार सम्मान दिया गया। किशोर कुमार सम्मान जो है किसे दिया गया है, तो राजकुमार हिरानी। राजकुमार हिरानी जी को भी हाल ही में तेरह अक्टूबर को खंडवा में समारोह आयोजित किया गया था और इसमें दिया गया क्या, किशोर कुमार सम्मान। तो आप नाम याद रखिए, किशोर कुमार सम्मान किसे दिया गया है, राजकुमार हिरानी जी को दिया गया है। फोर्टीन नंबर की खबर है कि जो एससीओ है, एससीओ जो है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो एससीओ है उसकी हाल ही में बैठक हुई थी। तो उसकी बैठक में कौन शामिल हुआ, तो उसकी बैठक में हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर शामिल हुए हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि शामिल होने के लिए कहाँ गए थे बैठक में, तो ये गए थे कहाँ, पाकिस्तान में। इसलिए खबर इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि विदेश मंत्री का पाकिस्तान दौरा रहा है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक में। तो आपको ध्यान रखना है कहाँ पे हुई है इसकी बैठक, तो इसकी बैठक पाकिस्तान में हुई है। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टींथ नंबर का हमारा फैक्ट है कि पुलिस स्मृति दिवस। पुलिस स्मृति दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको मनाया जाना है कब, इक्कीस अक्टूबर। इक्कीस अक्टूबर को जो है तो पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। और क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इक्कीस अक्टूबर का दिन उन दस पुलिस वालों को समर्पित होता है जो 1959 में भारत चीन की सीमा पर देश की रक्षा करते हुए शहीद हो गए थे। उन्हीं की याद में हम 21 अक्टूबर को क्या मनाते हैं, पुलिस स्मृति दिवस मनाते हैं, आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन नंबर की खबर जो है वह खेल संबंधित है। आपने देखा होगा कि कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि हाल ही में बांग्लादेश और भारत के मध्य टी ट्वेंटी सीरीज हुई तो उसमें उसका परिणाम क्या रहा, तो उसका परिणाम क्या रहा है कि भारत ने बांग्लादेश को तीन जीरो से क्लीन स्वीप कर दिया है। आपको ध्यान रखना है, टी ट्वेंटी मैचों की श्रृंखला थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, है ना। तो इसे विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। और संजू सैमसन जो है उन्होंने इसके बांग्लादेश के खिलाफ भारत का दूसरा सबसे तेज टी ट्वेंटी शतक भी बनाया था।
सत्रहवीं खबर भी खेल संबंधित है और राफेल नडाल जो कि टेनिस के बादशाह कहे जाते हैं, वो संन्यास लेने की बात कर रहे हैं। तो आपसे पूछा था कि राफेल नडाल जो कि हाल ही में संन्यास लेने वाले हैं, किस खेल संबंधित है? तो टेनिस से संबंधित है। किस देश से संबंधित है? तो स्पेन से संबंधित है, आपको याद रखना है। इन्हें क्ले कोर्ट या लाल मैदान का बादशाह भी कहा जाता है। इन्होंने चौदह ग्रैंड स्लैम जीते हैं और ओलंपिक में दो बार इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। तो आपसे पूछ ले कि लाल मैदान का जो बादशाह है वो कौन है? तो लाल मैदान का बादशाह राफेल नडाल है, जो कि टेनिस के खिलाड़ी हैं और यह स्पेन देश से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं एटीन नंबर की बात। तो एटीन नंबर की बात जो है तो अब हम बात करेंगे हमारा दर्शन, हमारा जिला दर्शन। ठीक है, तो जिला दर्शन में कौन कौन सी चीजें हैं उन्हें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं जिला में शामिल कौन सा है, तो मुरैना जिला शामिल है। आप यहाँ मैप पे देख रहे होंगे सबसे उत्तरी कहना चाहिए, सबसे उत्तरी भाग जो है, उत्तरी हिस्सा जो है तो मुरैना जिले से संबंधित है। तो यहाँ पे फैक्ट की बात कर लेते हैं, तो आइए हम लोग देखते हैं यहाँ पे कौन कौन से फैक्ट आपको जानने के लिए जरूरी है। गठन की बात तो वही है कि नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में जो है इसका गठन किया गया। और यदि हम बात करें तो जो चंबल नदी है, चंबल नदी जो है तो उसकी उत्तरी सीमा, चंबल नदी जो है तो मुरैना जिले की उत्तरी सीमा का निर्धारण करती है, आपको याद रखना है। चंबल नदी के साथ साथ अन्य नदियां हैं, अन्य नदियों का नाम क्या है? तो एक नदी है कुंवारी नदी, कुंवारी नदी के बाद आसन नदी आपको याद रखनी है और दूसरी याद रखनी है डंक नदी। ये चार नदियां आपको विशेष रूप से याद रखनी है, कुंवारी, आसन, डंक और चंबल नदी। ठीक है, चंबल नदी का उद्गम आपको पता है कहाँ से होता है? जाना पावर पहाड़ी से होता है, इंदौर के, इंदौर में। ठीक है, आसन नदी जो है, आसन नदी का उद्गम कहाँ होता है? तो श्योपुर जिले में देवरी के पठार से निकलती है आसन नदी। और कुंवारी नदी की बात करें तो शिवपुरी जिले के देवगढ़ के उत्तर पूर्वी पठार से निकलती है आस, कुंवारी नदी। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। आगे यदि हम बात करते हैं खनिज की बात करें तो खनिज यहाँ पे चूना पत्थर, चूना पत्थर बेसिकली यहाँ पे पाया जाता है, आपको याद रखना है, चूना पत्थर मिलता है। मिट्टी की बात करें तो यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मृदा यहाँ पे, जलोढ़ मृदा यहाँ पे पाई जाती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सरसों, सरसों की डलिया आपको याद रखना है, क्या? सरसों की डलिया, सरसों की डलिया आपको ध्यान रखना है। उद्योग की बात करें सरसों ही बेसिकली यहाँ पे उद्योग का प्रमुख साधन है। और यदि हम ऐतिहासिक रूप से बात करें तो ऐतिहासिक रूप से आप देखेंगे कि गुर्जर प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कच्छप घात, कच्छप घात के साथ साथ यहाँ पे तो ये मेन यही दो है, गुर्जर प्रतिहार और कच्छप घात जो राजवंश है, इन्होंने ही यहाँ पे बेसिकली शासन किया है और मंदिर निर्माण का स्वर्णिम काल इनके समय में रहा है। तो ये भी फैक्ट आपको जानना जरूरी है। यहाँ पे एक उत्सव मनाया जाता है जिसका नाम क्या है? नागाजी। नागाजी उत्सव कहाँ मनाया जाता है? पोरसा में मनाया जाता है। पोरसा मुरैना में नागाजी उत्सव मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। एक महीने के लिए होता है, एक माह के लिए नागाजी उत्सव मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे एक विशेष मंदिर है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है चौसठ योगिनी मंदिर।
चौसठ योगिनी मंदिर। तो चौसठ योगिनी मंदिर की आप बात कर लें कहाँ है भाई, तो यह है मितावली गांव। कभी आपसे गांव पूछ लेना तो आप ध्यान रखिएगा मितावली गांव कहाँ, मितावली गांव मुरैना में यह मंदिर है, आपको याद रखना है। और बनवाया किसने था, तो यदि आपसे शासक पूछ ले तो शासक कौन से हैं, कच्छप घात के शासक हैं। भाई नाम क्या है उन शासक का, तो उन शासक का नाम क्या है, देवपाल। तो कच्छप घात के शासक देवपाल के द्वारा इसे बनवाया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। और चौसठ योगिनी मंदिर जो है तो पुराना संसद भवन जो वर्तमान में संविधान सदन के नाम से जाना जाता है, उसका कहीं ना कहीं उसकी आकार आकृति थी, डिजाइन थी, इससे संबंधित ये भी आपको विशेष रूप से याद करना है। तो ये हमारी अठारहवीं खबर हो गई। अब बढ़ते हैं आगे। उन्नीसवीं खबर है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है और नोबेल पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से संबंधित है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे कि जो चिकित्सा क्षेत्र है, चिकित्सा क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार जो किसे दिया गया, तो दिया गया विक्टर एब्रोस और गैरी रुबकुन को। विक्टर एब्रोस और गैरी रुबकुन को चिकित्सा क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है, माइक्रो आरएनए की खोज के लिए दिया गया है। फिजिक्स की बात करते हैं तो फिजिक्स के क्षेत्र में जॉन हॉपफील्ड और जोफ्री हिंटन को यह पुरस्कार दिया गया है। जॉन हॉपफील्ड और जोफ्री हिंटन को पुरस्कार दिया गया है और इन्होंने मशीनों में सोचने की क्षमता मतलब एआई, मशीन लर्निंग को सक्षम बनाने वाली खोजों के लिए इन्हें दिया गया है। रसायन की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में यदि हम बात करते हैं तो डेविड बेकर, डेमिस हासबिस और जॉन जम्पर को यह पुरस्कार दिया गया है और प्रोटीन की संरचना का पूर्वानुमान लगाने और उसे डिजाइन करने के योगदान के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया है। शांति के लिए बात करते हैं तो शांति के लिए इस बार जापानी संगठन निहोन हिदान्याको को यह पुरस्कार दिया गया है और यह एनजीओ है जो कि परमाणु हथियारों से मुक्त दुनिया पर काम कर रहा है। साहित्य के नोबेल की बात करते हैं तो दक्षिण कोरिया की लेखिका हैं हॉन कांग। दक्षिण कोरिया की लेखिका हॉन कांग है जिन्हें 2024 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया है और इनके द्वारा the vegetarian, the white book, human human acts और ग्रीक लेसन्स यहाँ पे शामिल है। वहीं इकोनॉमी की बात करते हैं तो इकोनॉमी का जो नोबेल पुरस्कार है वो दिया गया है किसे, वो दिया गया है डेरोन एस्मोव को, साइमन जॉनसन को और जेम्स रॉबिन्सन को। और इन्होंने इनका योगदान किया कि इन्होंने लोगों की समृद्धि में संस्थानों के योगदान पर शोध किया था। तो ये हो गई नोबेल पुरस्कार की जानकारी और 1901 से पुरस्कार दिए जा रहे हैं। 10 दिसंबर को नोबेल की पुण्यतिथि पर यह सम्मान दिया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो सभी नाम आप एक बार फिर से देख लीजिएगा, वीडियो को पीछे करके आप इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा। फिर यदि हम बात करते हैं अपनी बीसवीं खबर की, तो बीसवीं खबर क्या है, बीसवीं खबर हमारी ये है कि हाल ही में आईटीयू विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 का उद्घाटन किया गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि आईटीयू विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 कहाँ पर आयोजित की गई, तो ये की गई कहाँ पे, ये की गई है नई दिल्ली में। ठीक है, तो नई दिल्ली आपको नाम याद रखना है विशेष रूप से। आपसे पूछ लिया कि डब्ल्यू टी एस ए है ना, डब्ल्यू टी एस ए ये पूछ लिया यदि आपसे तो आपको ध्यान रखना डब्ल्यू टी यू जो विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा है 2024 की, वो दिल्ली में आयोजित की गई।
वहीं इक्कीसवें प्रश्न, इक्कीसवें फैक्ट की बात करें तो चागोस द्वीप, चागोस द्वीप जो है उसे ब्रिटेन ने मॉरिशस को सौंप दिया है। तो आपसे फैक्ट पूछा जा सकता है कि चागोस द्वीप हाल ही में किसे सौंपा गया है, तो वो मॉरिशस को सौंपा गया है। तो इक्कीस फैक्ट ये हमने यहाँ पे देख लिए हैं। आज इसमें क्वेश्चन मैं ऐड नहीं कर पाया लेकिन आपको क्वेश्चन मैं दे देता हूँ। नॉर्मल क्वेश्चन जो भी हो सकते हैं, जैसे मितावली मंदिर, आप बता दें मितावली गांव में कौन सा मंदिर है, ये आप बता सकते हैं। दूसरा आप बता सकते हैं कि जो यूएनओ है उसमें विश्व स्वास्थ्य संगठन जो उसका मुख्यालय कहाँ है। एसडीजी की बात करें तो एसडीजी जो सातवें नंबर का एसडीजी है वो क्या है। तो इन तीन प्रश्नों के जवाब आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। चलिए अच्छा है, हमने प्रयास किया है इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत ही कम समय में पूरे रोजगार निर्माण का सारांश उपलब्ध करा सकें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारा telegram channel NHICSmppsc जरूर ज्वाइन करें। वहाँ पे आपको कुछ जानकारियाँ मिलेंगी, आपको क्विज मिलेंगे, जिससे आप परीक्षा में और अच्छी मदद कर सकते हैं और आप परीक्षा में और अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं। चलिए अच्छा है, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश किए बिना जय जयकार नहीं होती। हम जरूर जीतेंगे। धन्यवाद।